जब भी हम किसी दुकान या शोरूम में जाते हैं तो वहाँ बहुत तरीके का टाइल आपको देखने को मिलता है। अलग अलग कलर की टाइल अलग अलग साइज़ की टाइल अलग अलग उस पर पैटर्न की टाइलें आपको मिल जाती है। बहुत सारा टाइलें वहाँ आपको मिलता है। इतने सारे टाइलों में आपको एक टाइल चूज कर पाना कठिन होता है, बहुत ही मुश्किल होता है कि कौन सी टाइल अपने अपने घर में लगाएँगे तो सबसे बेस्ट रहेगा। कुछ टाइलें वहाँ पे मार्बल फिनिश होती है, कुछ ग्रेनाइट फिनिश होती है, कुछ में सिंपल टेक्सचर होता है, किसमें किसी में आप यहाँ देख रहे हैं कि जैसे बहुत ही स्टोन का फिनिश का यहाँ पे फिनिशिंग है, किसमें यहाँ पे पतला पतला आपको पैटर्न दिखाई दे रहा है। यहाँ आप देखिएगा यहाँ दाने वाला पैटर्न आपको टाइल में दिखाई दे रहा है। कुछ वुडन फिनिश टाइल आपको दिखाई देती है, कुछ कारपेट फिनिश टाइल होती है, तो कुछ मोजाइक फिनिश टाइल भी होती है। अब साथ में tiles के डार्क कलर भी होते हैं और लाइट कलर की भी टाइल अवेलेबल होती है। और इसका साइज भी जैसे मैं दिखा दूं तो दो बाई चार की भी टाइल होती है, दो बाई दो की भी होती है, एक बाई एक की भी टाइल होती है, यानी सभी तरीके का साइज भी आपको इसमें मिल जाता है। तो इतने सारे टाइलों में से अपने घर के लिए कैसी टाइल चुना जाए ये बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। और ये कन्फ्यूजन उस टाइम और बढ़ जाता है क्योंकि जब देखिए यहाँ जो शोरूम में एक एक टाइल आपको मतलब जो भी टाइल आपको पसंद कर रहा है उसका एक सैंपल यहाँ लगा होता है, तो एक सैंपल से आप अंदाज़ा नहीं लगा पाते हैं कि अगर मैं ये टाइल अपने रूम में लगाऊं, hall में लगाऊं, तो ये फिर मेरा रूम कैसा निकल के आएगा, कैसा दिखाई देगा, ये चीज़ आप पता नहीं लगा पाते हैं।
तो ये
वहीं क्या होता है कि जब टाइल आप अपने घर में लगा लेते हैं, मान लीजिए कोई आप टाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, उसको लगा लेते हैं, शुरू में तो वो टाइल काफ़ी चमकती दमकती है, आपको बहुत ही अच्छी लगती है, लेकिन जैसे जैसे उस पर क्या होता है कि अगर गलत टाइल लग गई, उस पर जब आप पोंछा मारते हैं यानी साफ़ सफाई करते हैं, धीरे धीरे उसकी कलर उड़ जाती है, उसका जो शाइनिंग होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो वो क्या होता है कि टाइल वहाँ ख़राब लगने लगती है, हम खुद सोचने लगते हैं कि काश हम ये टाइल नहीं लगाए होते, तो हमारी चिंताएं उस टाइम और बढ़ जाती है।
तो
आज की वीडियो में मैं आपको यही चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको अपने घर में टाइल लगानी है तो फिर आपको टाइल का डिजाइन सेलेक्ट करते समय, टाइल सेलेक्ट करते समय आपको किन किन ज़रूरी बातों का ध्यान रखना है जिससे कि आप एक बढ़िया टाइल अपने घर के लिए चुन सकते हैं।
और
सबसे बढ़िया टाइल चुनने के लिए जो सबसे पहली बात आपको ध्यान में रखनी होती है वो होती है टाइल की फिनिशिंग, यानी कि हमको कैसा फिनिशिंग चाहिए टाइल की। तो जब भी हम शोरूम में जाते हैं वहाँ टाइल देखते हैं तो यहाँ आप देखिए जैसे ये टाइल काफ़ी ग्लॉसी लुक में है, यानी कि दो टाइप को आपको टाइल ज़्यादा देखने को मिलता है, एक होता है ग्लॉसी फिनिश में, एक होता है मैट फिनिश में। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूँ कि, कि एक घर में जो आप घुसते हैं, जैसे ये हमारा lobby है, तो lobby में आप देखिए कि यहाँ पे वाइट कलर का दो बाई चार का टाइल इस्तेमाल किया गया है बीच में, और ब्लैक कलर का यहाँ साइड साइड में बॉर्डर बनाया गया है, वही ग्लॉसी लुक वाली टाइल इस्तेमाल की गई है। यहाँ पे भी देखिए कि ब्लैक कलर का बॉर्डर और वाइट कलर का बॉर्डर देके ग्लॉसी फिनिश में कजारिया की टाइल लगाई गई है। तो कितनी खूबसूरत आपकी lobby दिखाई दे रही है। ये जो टाइल है ये आपको विट्रीफाइड टाइल अपने lobby में लगानी है। जो भी आप फ्लोर में टाइल लगाएंगे कोशिश करें विट्रीफाइड टाइल लगाया जाए। अब यहाँ पे देखिए आप वुडन पैटर्न में भी विट्रीफाइड टाइल ले सकते हैं, वुडन प्लैंक में भी आपको मिल जाती है, एक फीट बाई तीन फीट की ये टाइल मिल जाएगी, या नौ इंच बाई यहाँ पे दो फीट की भी आपको टाइल मिल जाएगी। तो वुडन प्लैंक का आप टाइल इस्तेमाल कर सकते हैं।
और ये इसकी भी शाइनिंग काफ़ी अच्छी होती है, lobby के लिए बहुत ही अच्छी ये चीज़ है। तो अगर आपका lobby छोटा है तो उसके बाद या फिर आपका जो hall है, जैसे कि आप देखिए hall में अगर आप यही जो ग्लॉसी फिनिश की टाइल यूज करते हैं, अगर hall छोटा है या lobby छोटा है तो ग्लॉसी फिनिश टाइल में फ़ायदा ये होता है कि उसमें लाइट का जो लाइट पड़ती है ना तो रिफ्लेक्शन होता है, तो चमक बढ़ती है, तो क्या होता है कि hall आपका काफ़ी बड़ा दिखाई देता है। छोटा hall है तो वो ऐसे दिखाई देगा कि बहुत बड़ा hall है। फिर वहीं आप मैट फिनिश कोई डार्क कलर का टाइल आप लगा देंगे मैट फिनिश में, तो उसमें क्या होता है कि वो थोड़ा सा उसका साइज़ जो है वो छोटा दिखाई देता है। तो अगर hall छोटा है तो आप कोशिश करें कि ग्लॉसी फिनिश में, विट्रीफाइड टाइल में भी आजकल ग्लॉसी फिनिश मिलती है, तो ग्लॉसी फिनिश में आप वाइट कलर का टाइल ले सकते हैं, या फिर आप जो है ग्रे कलर का टाइल वहाँ पे ले सकते हैं, या ब्लैक कलर का कजारिया का, वरमोरा का, या फिर ओरिएंट बेल, बहुत सारी कंपनी का जो ब्लैक कलर के भी टाइल आती है वो आप ले सकते हैं। अब रही इसकी साइज़ की बात, तो साइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे दो बाई चार की ये वाइट कलर की कजारिया की टाइल इस्तेमाल की गई है। और इसमें जो है आपको पैटर्न आप देख रहे हैं एकदम हल्की हल्की सी लाइनिंग वाली पैटर्न है। यहाँ ज़्यादा बड़ा जैसे इसमें देख रहे हैं ये hall है, दो बाई चार की टाइल लगाई गई है, हल्की सी वुडन कलर की आपको दिख रही है ग्लॉसी फिनिश में, लेकिन इसका जो पैटर्न है काफ़ी बड़ा है, तो ये थोड़ी सी आपको फिनिशिंग अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। तो आपको करना क्या है कि पैटर्न थोड़ा सा वर्टिकल पैटर्न जिसमें हल्की हल्की सी लाइनें आपको दिखाई दें, वो वाली पैटर्न की टाइलें आप इस्तेमाल करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मार्बल फिनिश में, ग्रेनाइट फिनिश में जो आपको ये टाइल दिख रही है, ये भी टाइल आप अगर अपने hall में या lobby में लगाते हैं तो आपकी lobby काफ़ी बड़ी और काफ़ी सुंदर दिखाई देगी। अब यहाँ देख सकते हैं hall में जो ये आपको टाइल दिख रहा है दो बाई चार के, इससे ये hall काफ़ी सुंदर दिखाई दे रहा है। आप वाइट कलर में इस वाले पैटर्न को भी अपने lobby या hall में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पे जो रिफ्लेक्शन पड़ता है, आईने की तरह जो ये चमकती है, इससे hall और lobby का साइज जो है दुगुना लगने लगता है। आप देख सकते हैं कि ग्लॉसी फिनिश में आप ये टाइल अपने hall या lobby में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आजकल hall में जो ये आप देख रहे हैं ब्लैक कलर का जो ये टाइल आपको दिख रहा है ग्रेनाइट फिनिश में या मार्बल फिनिश में, ये भी दोस्तों इसका पैटर्न भी काफ़ी हल्का पैटर्न है और ये ब्लैक कलर भी जब इस पर लाइट पड़ता है तो काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। आप ये कलर का भी टाइल इस्तेमाल कर सकते हैं। hall में कोशिश करें कि अगर बड़ा hall है तो दो बाई चार की टाइलें इस्तेमाल की जाएँ और जो मिनिमम कम से कम जो छोटी टाइल इस्तेमाल करनी है वो आपको दो बाई दो की करनी है, उससे छोटी टाइल आपको hall या lobby में नहीं लगानी है। अब बात कर लेते हैं अपने bedroom की, तो bedroom भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने घर का। तो bedroom में हम अपना बेड लगाते हैं, अलमारी लगाते हैं, तो उसका बहुत सारा एरिया जो है वो कवर हो जाता है। तो अगर हम उसमें बड़ी टाइलें, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे दो बाई चार की अगर ऐसी टाइलें लगाएंगे तो फिर वैसा कोई ज़रूरत नहीं है उतनी बड़ी टाइलों का वहाँ पे।
तो वहाँ पे हम क्या करें, कोशिश करें कि दो बाई दो की जो वुडन कलर में या फिर मैट फिनिश में जो टाइलें आती हैं, जिससे जो कि ज़्यादा स्लिपरी ना हो, जिस पे फिसलने का डर ना रहे, या फिर जिस पे ऐसा होता है कि बार बार क्लीनिंग का झंझट ना हो। अब जैसे आप वाइट कलर का टाइल लगा देंगे, ग्लॉसी फिनिश में लगा देंगे, तो उस पर स्क्रैचेज आने का डर रहता है, बहुत जल्दी दाग धब्बे दिखाई दे देते हैं और उस पर स्लिपरी भी होती है, गिरने का डर रहता है। तो आप मैट फिनिश में कोई सा भी टाइल लगाए, जैसे यहाँ देख रहे हैं मैट फिनिश में हल्की सी पैटर्न में आप ये लगा सकते हैं। ये सब विट्रीफाइड टाइल है, नॉन स्लिपरी होती है, इस पर आप स्लिप नहीं होते हैं और इसमें जो है आपको पैटर्न बिल्कुल हल्का रखना है। तो आप इस तरीके का वुडन कलर में या विट्रीफाइड टाइल में हल्की ये आइवरी कलर हो गई, या फिर जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाइट कलर में ये हो गई, तो इस तरीके का आप टाइल लगाएंगे तो आप कोशिश करें कि दो बाई दो साइज़ की ही टाइल लगाई जाए, उससे बड़ी टाइल की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ज़्यादातर एरिया कवर हो जाता है तो वैसे भी वो दिखाई नहीं देती है। दो बाई दो का टाइल बहुत अच्छे से bedroom में एडजस्ट हो जाता है। दो बाई दो की टाइल लगाने में भी ज़्यादा मुश्किल नहीं पड़ती है। तो bedroom में आप मैट फिनिश की टाइल और जो हमारा वुडन पैटर्न की टाइल होती है वही कोशिश करें लगाया जाए, या फिर हल्का सा जैसे आप यहाँ देख रहे हैं वाइट कलर की या क्रीम कलर की टाइल लगा रहे हैं तो उस पर बहुत छोटा पैटर्न हो, जैसे बड़ा पैटर्न, जैसे ये सब टाइलें देख रहे हैं बहुत बड़ी पैटर्न है, तो इस तरीके का टाइल अगर लगाइएगा तो वो ज़्यादा डार्क हो जाता है, तो bedroom भी आपका छोटा दिखाई देने लगता है। इसलिए आप लाइट कलर का ही हल्की पैटर्न में टाइल यूज करें। अब बात कर लेते हैं कि kitchen के बारे में। तो kitchen में देखिए दोस्तों, kitchen में जो फ्लोर टाइल आपको लगानी है तो फ्लोर टाइल आपको मैट फिनिश टाइल लगानी है, ठीक है। तो मैट फिनिश टाइल में ये होता है कि अगर आप वहाँ पे ग्लॉसी फिनिश दीजिएगा तो होता क्या है कि वहाँ पे बहुत जल्दी स्लिप होने का डर रहता है, फिसलने का डर रहता है। और ग्लॉसी फिनिश टाइल में आप जानते हैं कि वहाँ बहुत जल्दी दाग धब्बे अगर कुछ गिरते हैं तो दिखाई देते हैं। अब जैसे ये देखिए मैट फिनिश टाइल है, तो यहाँ दाग धब्बे गिरेंगे तो वो दिखाई नहीं देंगे। जैसे ये आप देखिए यहाँ पे डार्क कलर का विट्रीफाइड टाइल यूज की गई है, तो ये ग्रे कलर का, या फिर ये देखिए अगर आप ग्लॉसी में जाते हैं तो आपको जो ये मैट फिनिश टाइप की जो टाइल है यहाँ पे, तो आपको ये देनी है जिस पे थोड़ा सा पैटर्न भी डार्क हो, क्योंकि अगर वहाँ पे कुछ दाग धब्बा गिरता है तो वो वहाँ पे जल्दी विजिबल ना हो, दिखाई ना दे। kitchen के फर्श में हल्की स्ट्रेट लाइन में या फिर वुडन डिजाइन में आप टाइल लगवा सकते हैं। अगर वहीं आप ज़्यादा बड़ा बड़ा चेक्स वाला या एकदम बिल्कुल डार्क कलर का अगर आप टाइल लगवाते हैं तो kitchen भी एक तो छोटा होता है स्पेस में, वो और छोटा दिखाई देने लगेगा। तो आपको मीडियम डार्क कलर लगा सकते हैं, वुडन कलर लगा सकते हैं, ब्राउन कलर लगा सकते हैं flooring में। वहीं kitchen के वॉल टाइल की बात, वॉल टाइल में आप जैसे देख रहे हैं यहाँ छोटे छोटे पैटर्न में आपको, छोटे छोटे पैटर्न में आपको यहाँ पे वॉल टाइल देखने को मिल जा रहा है, ये भी काफ़ी अच्छा है।
की जाए।
फिर आप यहाँ पे देख रहे हैं मार्बल फिनिश में आपको ये टाइल देखने को मिल रहा है, ये सेरामिक टाइल है, ये इस पर दाग धब्बे लगते नहीं है, आप आसानी से ये सफाई हो जाती है। तो ये आप मार्बल फिनिश में भी ये टाइल लगा सकते हैं। फिर उसके बाद और मैं आपको जैसे डिज़ाइन दिखा दूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये स्टोन फिनिश में आपको दिखाई दे रहा है, ग्रेनाइट फिनिश इसको बोल सकते हैं। तो ये जो है ये टाइल भी एक फीट बाई दो फीट साइज की है, तो आपको बारह इंच बाई अठारह इंच की बारह इंच बाई चौबीस इंच की kitchen की ज़्यादातर जो ये टाइल की साइज़ होती है यही लगानी है, इससे kitchen भी काफ़ी सुंदर दिखाई देता है। अब इसका फिनिशिंग भी आप देख सकते हैं। अब जो बिल्कुल वाइट कलर की टाइल होती है, बहुत जगह मैंने kitchen में देखा है बिल्कुल वाइट कलर की लोग टाइल लगा देते हैं, तो वैसी टाइलें आपको नहीं लगानी है। और kitchen के वॉल में कभी भी आप कोशिश करें कि सिरामिक टाइल ही लगाई जाए। सिरामिक टाइल में अलग अलग जिस भी पैटर्न में आप चाहते हैं, जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि ये अलग पैटर्न में आपको kitchen का ये वॉल टाइल है, ये लगाई गई है। तो kitchen का वॉल टाइल जो है आप नीचे से लेके नीचे भी देख रहे हैं लगा हुआ है, और जो प्लेटफॉर्म है प्लेटफॉर्म से तीन फीट ऊपर भी लगी हुई है। और बहुत लोग क्या करते हैं पूरे kitchen में भी टाइल लगा लगाते हैं, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। बीच में आप देख रहे हैं ये ब्लैक कलर का आप उस पर जो प्लेटफॉर्म है उस पर ऊपर का जो प्लेटफॉर्म है काउंटर है उस पर यहाँ पे पट्टी लगाई गई है, तो इससे और भी kitchen काफ़ी खूबसूरत दिखने लगता है। तो इस तरीके से आप kitchen में वॉल टाइल और floor टाइल लगा सकते हैं। यहाँ आप देखिए कि मार्बल फिनिश में भी ये kitchen काफ़ी सुंदर दिखाई दे रहा है। अब ये जो छोटे छोटे पैटर्न है kitchen में, अगर इस तरीके का आप टाइल लगाते हैं तो इससे एक फ़ायदा होता है। अगर बड़ा kitchen है तो आप इस तरीके का लगा सकते हैं। इससे एक फ़ायदा है कि इस पर दाग धब्बे जल्दी विजिबल नहीं होते हैं, दिखाई नहीं देते हैं, और ये जो है काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग भी चलता है। अब वही होता क्या है कि अगर वाइट कलर का आप टाइल लगाते हैं तो धीरे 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 कभी ना कुछ दिन बाद वो पीला पड़ने लगता है साफ़ सफाई होने से। तो इस तरीके के पैटर्न में भी आप kitchen की वॉल टाइल लगा सकते हैं। अब बात कर ले कि bathroom में कैसी टाइल लगानी है, तो सबसे पहले bathroom में जो टाइल यहाँ पे मैं दिखा दूँ जो लगाई गई है, ये नीचे से आपको करीबन तीन फीट तक आपको ये वाइट कलर की लगाई गई है। फिर बीच में आपको यहाँ तीन फीट अलग छोटे छोटे पैटर्न में अलग अलग कलर के यहाँ पे डिज़ाइन बने हुए हैं। और फिर उसके ऊपर जो चार फीट है वो यहाँ पे थोड़ा सा आप देख रहे हैं कि ये रेडिश कलर में यहाँ पे लगाई गई है। कि bathroom में हमेशा पानी गिरती रहती है तो वहाँ का जो सरफेस होता है वो स्लिपरी हो जाता है, तो इसलिए एंटी स्किड आपको टाइल लगानी है। तो आप एंटी स्किड टाइल लगाएंगे तो वो स्लिपरी नहीं होती है। और ये जो आपको bathroom में जैसे ये दीवार आप देख रहे हैं इसमें तीन पैटर्न की है, वैसे ही आपको दो पैटर्न में रखनी है तो दो पैटर्न की बहुत सारी डिजाइनें जैसे मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ वो मिल जाती है। तीन पैटर्न में आप रखना चाहें, जैसे हॉरिजॉन्टल जैसे ये देख रहे हैं कि यहाँ पे लगी है डिजाइनें, वैसे देना चाहते हैं या वर्टिकल में आप डिजाइन देना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाती है। जैसे यहाँ आप देखिए ये जो इसका फ्लोर है ये एंटी स्किड टाइल यहाँ पे लगाई गई है, और ये देखिए डार्क कलर का हल्का सा यहाँ पे है ग्रे कलर का। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए ये वर्टिकल में है, साइड साइड में आपको डार्क दिखाई देगा, बीच में एक लाइन आपको वाइट दिखाई देगा, बीच में यहाँ पे फ्लावर टाइप का पैटर्न है। फिर ये दूसरा डिज़ाइन देखिए, ये अलग आपको ओशियन ब्लू करके आ जाता है, बीच में आप देखिए अलग है, ऊपर अलग है। तो इस तरीके का अलग अलग डिज़ाइन का आप bathroom में अपने यूज कर सकते हैं, काफ़ी सुंदर लगता है। और दोस्तों मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट टिप्स दे दूँ कि bathroom में जो आपको फ्लोर टाइल लगानी है, आप कोशिश करिए कि वाइट कलर का या आइवरी कलर की टाइल नहीं लगाई जाए।
क्योंकि।
bathroom में जो हम साबुन वगैरह शैम्पू यूज करते हैं तो उसका जो पानी होता है, जब पानी से वो क्या होता है, टाइल धीरे धीरे वो पीला पड़ने लगता है। अगर आप वॉल टाइल भी अगर आप उसी वाइट कलर का लगाते हैं बिल्कुल, या floor टाइल भी वैसा ही लगाते हैं, धीरे धीरे वो पीला आने लगता है, तो उसको फिर हमें चेंज करने का झंझट होता है। तो इसलिए आप जो है हल्की सी डार्क कलर की तरफ जा सकते हैं। और जो दीवार में भी है, दीवार में भी हल्की सी आप वाइट से बच के थोड़ी सी और पैटर्न में, अलग-अलग पैटर्न में काफ़ी सुंदर सुंदर टाइलें भी आती हैं, वो यूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप वाइट ही लगाएंगे तो फिर आपको अच्छी फिनिशिंग मिलेगी। आप कोई भी लुक में आप टाइल जा ले सकते हैं जो जो थोड़ा लाइट शेड में हो, ज़्यादा डार्क भी ना हो, जिससे कि bathroom थोड़ा अंधेरा अंधेरा दिखाई देने लगे। तो लाइट शेड में आपको टाइल अच्छी सा कोई भी पसंद कर सकते हैं। जैसे यहाँ सिंपल मैं दिखा दूँ, हल्का सा यहाँ पे देखिए नीचे आपको यहाँ पे ब्राउन टाइप का दिखाई देगा और ऊपर वाइट टाइप का दिखाई देगा। तो ये ऐसा नहीं है। अब नीचे ब्राउन देने से ये फ़ायदा हुआ है कि ज़्यादातर जो साबुन वाबुन का पानी नीचे से जो लगेगा तो उसी नीचे वाले टाइल पे ही पड़ेगा, तो वो जल्दी वहाँ पे क्या होगा कि पीला नहीं पड़ेगा। और जो इसके नीचे फर्श में लगाई गई है वो भी वहाँ पे क्या है कि ग्रिप वाली टाइल लगाई गई है, एंटी स्किड टाइल लगाई गई है, जो कि खुरदरा है, इससे फिसलने का डर नहीं होता है। और वो भी आप देख रहे हैं कि वाइट नहीं है, हल्की सी वहाँ पे ब्राउन टाइप की है या उसे ग्रे टाइप का कह लें, तो क्या होगा, जल्दी पीला नहीं पड़ेगा। अब बहुत लोग bathroom में थ्री डी टाइल लगवाते हैं, तो दोस्तों थ्री डी टाइल शुरू में अच्छी लगती है, लेकिन कुछ दिनों बाद आपको खुद वो ख़राब होने लगती है और उसका शाइनिंग ख़त्म होने लगता है, तो उस तरीके का टाइल से बचना है। अब बात कर लें कि टेरिस पे कौन सी टाइल लगाई जाए या घर के बाहर कैसी टाइल लगाई जाए, तो आ, आप यहाँ देख रहे हैं कि विट्रीफाइड टाइल आप कोई भी दो बाई दो का साइज़ में या एक बाई एक का साइज़ में ले सकते हैं। आपको विट्रीफाइड टाइल इसलिए लेनी है क्योंकि उसका जल्दी जो कलर है वो जाता नहीं है, और क्योंकि वो बाहर धूप पड़ती है, बारिश का पानी पड़ता है, तो कलर जाने का चांस नहीं होता है। और आपको कोशिश करना है कि डार्क ब्राउन मैट फिनिश की जो टाइल होती है या फिर वुडन कलर की टाइल होती है या जैसे छोटे-छोटे पैटर्न बनना है उस तरीके का टाइल लेना है, जो कि काफ़ी लंबा चलता है। इस तरीके का टाइल लेने से हमें जल्दी साफ़ सफाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है।